Hello friends, Madhvi academy 2.0 का स्वागत है। तो एक बार फिर से मैं class 10th में हिंदी पद्य साहित्य के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों का कलेक्शन लेके आई हूँ आपके तैयारी को और मजबूत करने के लिए। आपके 10 नंबर यहाँ से पूरे सिक्योर हो जाएंगे जो स्टार्टिंग में एमसीक्यू के बेस्ड पे आते हैं। बाकी मैंने पूरी तैयारी करवाई दी, अगर आपने वीडियो ना देखे प्ले से जाके पूरी हिंदी ग्रामर तैयार के लिए पूरा संस्कृत पूरा कवर करवा दिया है। 65 नंबर आराम से आपके जाएंगे। जितना मैं करा रही हूँ डिक्टो वही क्वेश्चन आपको 24 मार्च के पेपर में मिलने वाले हैं, चाहे आप टेंथ में हो चाहे ट्वेल्थ में हो। ग्रामर की तैयारी मैंने दोनों की पूरी करवा दी है, ठीक है। और गद्य पद्य के क्वेश्चन जो आते हैं वो भी मैंने सॉल्व करना सिखा दिए। इसका देख सकते हैं आप एनसीईआरटी बुक का पूरा कलेक्शन है, मोस्ट नंबर क्वेश्चन, ये टोटल 114 क्वेश्चन कहने को हैं, पर इसमें बहुत सारा मैंने एक्स्ट्रा भी बता रखा है। पार्ट वन में मैंने इसमें यहाँ से लेकर पूरे एक से लेकर 63 तक क्वेश्चन कवर कर दिए थे। आज सेकंड पार्ट में हम 64 से लेकर पूरा 114 तक का कवर करेंगे। वीडियो के एंड तक जरूर रहना है, मैं आपको बोलते बोलते ही पूरा याद करवा दूंगी, इतना गारंटी है। बार बार आपको कोरिलेट करना, बार बार क्वेश्चन किस तरह से आते हैं मैं आपको बार बार रिवाइज कराऊंगी, आपको एक बार देखते ही सारे क्वेश्चन याद होने वाले चुटकियों में, ठीक है। अगर आपने पार्ट वन ना देखा हो तो वो जरूर देख लीजिए, 1 से 63 तक क्वेश्चन वो। उसके बाद मैं इसमें 64 से आज कराने वाली हूँ, तो फटाफट देख लेते हैं। ये मैंने आप देख सकते हैं ये पूरा करा दिया था, ठीक है, ये वाला। उसके बाद 33 ये पूरा कवर करवा दिया है, यहाँ तक 63 तक पूरा कवर करवा दिया था, ठीक है। आज हम करेंगे 64 से, फटाफट देख लेते हैं। और जहाँ ट्रिक की ज़रूरत होगी वो भी आपको मैं ट्रिक से बता दूंगी। इससे पहले मैंने पत्रिकाओं भी सारी टॉपिक से जो वो पूरे मैंने ट्रिक से करवाए थे, आपको एक बार देखते याद हो जाएगा, वो भी आप देख लीजिए। तो 64 नंबर क्वेश्चन है, भक्ति काल के किसी एक कवि का नाम। मैं आपको दो बता दूँ भक्ति, एक तो सूरदास, एक तुलसीदास, ठीक है। कवि का नाम और रचनाएं आपको फिंगर पे एकदम से याद होनी चाहिए, और ये कैसे याद होंगे वो आपको मैं करा दूंगी, ठीक है। पार्ट वन में आप एक बार देखेंगे आपको याद हो जाएंगी। पार्ट सेकंड है इसका, तो भक्ति काल के कवि का नाम सूरदास या तुलसीदास कोई भी लिख दो। रचना पूछी जाए तो मैं सूरदास की सूरसागर, सूर साहित्य लहरी, ठीक है, सूरसागर, सूरसाराबली, साहित्य लहरी। और तुलसीदास की कवितावली, गीतावली, दोहावली, रामचरितमानस, विनय पत्रिका बहुत सारी हैं, मैं आपको रिपीट करवा दे रही हूँ, ठीक है। पार्ट टू की भी इसी में रिपीट हो जाएंगी। 65 नंबर देखो, किन्हीं दो रचनाओं के रचनाकार बताएं। पेपर में आपको ऑप्शन मिलेंगे पर मैं आपको इसमें चारों कंप्लीट करवाऊंगी, ठीक है, जिससे आपका एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं हो और गारंटी 100% आपका एक भी क्वेश्चन इससे आउट नहीं मिलेगा। आप इतने ये कर लो, गद्य के 174 कहने को 174 है, पूरा आपके बहुत 200 तक क्वेश्चन कवर करेंगे, ठीक है। उसमें से 100% आपका फंस जाएगा। इसके बाद वही वीडियो आपका इसमें मिल जाएगा, अपलोड वही कर दूंगी। तो साकेत के कौन है? मैथिली शरण गुप्त। आप लिखते जाओ फटाफट, मैं बोलते जा रही हूँ जिससे जल्दी हो जाएगा। गीतावली में मैंने बता ही दिया अभी, तुलसीदास, अभी आपको बताया था गीतावली के तुलसीदास, साकेत के मैथिली शरण गुप्त, लोकायतन के सुमित्रानंदन पंत हैं, युगधारा पंत की लोकायतन और पल्लव चिदम्बरा, ये बहुत पूछी जाती है, ढंग से याद रखना इसको, ठीक है। युगधारा, युगधारा के कौन है? नागार्जुन। मैंने इनकी ट्रिक से करवाया था। एक था भस्मांक, भस्मांकुर करके आता तो मैंने आपको ट्रिक से बताया था कि नाग अगर डस ले तो आप भस्म हो जाएंगे, तो इस तरह से याद रखना। युग तरह तरह के, अगर युग बदल रहा है तो नाग की वैरायटी भी बदल ली, इस तरह से आप कोरिलेट कर सकते हैं जैसा आपको अच्छा लगे। ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भक्ति काल के दो प्रमुख कवि उनकी एक एक रचनाएं। अभी मैंने आपको जस्ट बता ही दिया, भक्ति काल में सूरदास, तुलसीदास, उनकी रचनाएं भी सारी करवा दी। ठीक है, उनमें से कोई भी आप एक एक लिख देना। सूरसारावली उनकी लिख देना, शायद लहरी लिख देना और तुलसीदास की गीतावली। नेक्स्ट है आपका भक्ति काल की दो प्रमुख धाराओं के नाम। ध्यान रखना, रीत काल की धाराएं मैंने आपको बताई थी, कृष्ण भक्ति धारा, राम भक्ति धारा। ठीक है, और भक्ति काल की आपको लिखनी है निर्गुण, ठीक है, निर्गुण और एक लिख देना सगुण। कवि के नाम इनमें निर्गुण में आ जाएंगे कुतवन, कुतवन, ठीक है, और सगुण में आएंगे आपके कुंभनदास, नंददास, कृष्णदास, कोई भी आप लिख सकते हैं। माखनलाल चतुर्वेदी की एक रचना इससे पहले वाले मैंने आपको करवाई थी, हिम तरंगिणी। ठीक है, हिम तरंगिणी, ये माखनलाल की एक रचना हो गई। रीत मुक्त धारा और रीतबद्ध दोनों आपको मैंने करवा दिए थे। रीत मुक्त में कौन आता है? बिहारी और घनानंद। बिहारी से आप ट्रिक से याद रखना, बिहारी सतसई और घनानंद का प्रेम सरोवर। और एक प्रेम माधुरी किसकी थी? ये थी भारतेंदु हरिश्चंद्र की। तो मैं आपको वीडियो में सारे रिपीट करवा दूंगी और एक एक पूरे आपको टोटली याद हो जाएंगे। प्रेम सरोवर की बात हो तो घनानंद की है और प्रेम माधुरी की बात हो तो हरिश्चंद्र की है। ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जो कि हिंदी गद्य के जनक कहे जाते हैं। ये हो गया। रीतबद्ध के अगर पूछे जाएं तब कौन लिखना है आपको? तब केशवदास और देव। ठीक है, केशवदास की रचना रामचंद्र का है, देव की देव शतक है। उसके बाद इनमें से ले लो आप कवि प्रिया, कवि प्रिया काशे कवि काशे केशवदास, जो कि रीतबद्ध के कवि है ना, ये वही है केशवदास। ठीक है, पंचवटी किसकी है? मैथिली शरण गुप्त की है, मैथिली शरण गुप्त की। ठीक है, उत्तरायण ये है राम कुमार वर्मा की। इनकी एक रचना और है अंजलि। तो आप ट्रिक से कर लो याद कि राम अंजलि को उत्तर की ओर ले गया, तो उत्तरायण और अंजलि। रेणुका तो बहुत ही फेमस है, रेणुका, हुंकार और रश्मिरथी तीनों किसकी हैं? ये हैं रामधारी सिंह दिनकर की। और केवल रश्मि की बात हो तो मैंने आपको बताया था पार्ट वन में रश्मि आए तो किसका गया, तो ये है आपका महादेवी वर्मा का। ठीक है, रश्मि रथी आए तो दिनकर, रेणुका भी दिनकर की है और हुंकार भी, कुरुक्षेत्र भी, बहुत सारी इनकी फेमस है।
सेवेंटी वन नंबर देखो, नई कविता के एक कवि का नाम आपको बताना। नई कविता को ही प्रयोगवादी कहा जाता है, ध्यान रखना इसका सेकंड नाम है प्रयोगवादी, ठीक है। पेपर में कैसे आए, कैसे भी आए आपको ये ध्यान रखना, नई कविता को ही प्रयोगवादी कहा जाता है। तो इसके एक लेखक तो अज्ञेय बहुत ही फेमस है, इन्हें तारा सप्तक का संपादक किया था। तारा सप्तक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके पार्ट वन में मैंने तीनों करवा दिए थे। इसमें भी क्वेश्चन आएगा तो मैं आपको रिपीट करवा दूंगी, नहीं आएगा तो मैं लास्ट में भी आपको तीनों बता दूंगी, ठीक है। उसकी डेट क्या थी। तो इसके कवि अज्ञेय हो गए एक, तो एक गिरिराज कुमार माथुर हैं, एक धर्मवीर भारती हैं, भवानी प्रसाद मिश्र हैं, ठीक है, बहुत सारे हैं। अज्ञेय की रचना है तो आंगन के पार द्वार, आशय अज्ञेय, आशय आंगन के पार द्वार, इस तरह से आप ट्रिक से याद रखेंगे इसे। नेक्स्ट है द्विवेदी युग की दो विशेषताएं आपको बतानी है। तो इसकी विशेषता मैं पार्ट वन में भी बता चुकी हूँ, इसमें फिर से रिपीट करवा दे रही हूँ जिससे आपका रिवीजन हो जाएगा और आपको याद हो जाएंगी। पहला मैंने आपको बताया था त्याग, बलिदान, नैतिक आदर्श, इनकी भावना है, ठीक है। सेकंड में आप लिख देना भारतीय और अतीत के गौरव के प्रति मोह या स्नेह, ये उनकी हो गई, ठीक है, विशेषताएं। अब नेक्स्ट देखो, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, इनका पूरा नाम है, ये किस युग के कवि हैं? तो ये द्विवेदी युग के ही कवि हैं। ये और मैथिली शरण गुप्त दोनों ही द्विवेदी युग के कवि हैं, ठीक है। रचना पूछी तो इनकी रचना सबसे फेमस है, एक तो है प्रिय प्रवास, ठीक है, एक है बैदी वनवास, वनवास प्रवास एक ही बात है, ठीक है, प्रिय प्रवास, इस तरह से ट्रिक से याद कर लो। दो मैंने बता दी मैथिली की, तो बता ही चुकी आपको पंचवटी होगी, ठीक है, मैथिली की कौन है? पंचवटी फेमस है, साकेत है। नेक्स्ट है कड़फूल और रसवंती। तो कड़फूल कैसे याद रखेंगे इसको? ये है नरेंद्र कुमार की। कड़फूल किसकी है? न, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ एक मिनट को, नरेंद्र, ठीक है, नरेंद्र कुमार की है। रसवंती ये फिर से वही फेमस है आपके दिनकर, इनकी रचना बहुत सारी है, पेपर में पूछे जाने के चांस हैं इनके। रेणुका, हुंकार, रश्मिरथी और एक आपकी मिल गई रसवंती, ठीक है। रश्मिरथी रसवंती दोनों रास सही है। और केवल रश्मि ध्यान रखना, बार बार रिपीट मैंने आपको बताया ना, वीडियो के एंड तक आपको पूरी रचना याद हो जाएंगी सभी की। ये किसकी थी? महादेवी वर्मा की। कुरुक्षेत्र भी दिनकर की है, ठीक है। ये हो गया प्रयोगवादी धारा के दो कवि आपको बताने हैं। तो इसके लेखक अभी बताए थे मैंने अज्ञेय, धर्मवीर भारती, भवानी प्रसाद मिश्र और गिरिजा कुमार माथुर। इनमें से आप कोई भी दो लिख देंगे। ये हो गया। नेक्स्ट है सेवेंटी सिक्स, केशव दास किस काल के कवि हैं? आपको पता चल गया होगा, रीत बद्ध और रीत मुक्त हम आपको करवाया था, तो ये है रीत काल के कवि, ठीक है, रीत काल के हैं। इनकी रचना कौन है? रिकॉल करो कौन थी?
रामचंद्र का। नेक्स्ट देखो साकेत फिर से आ गया, आपको बताया था मैथिली शरण गुप्त का ये महाकाव्य है। और कामायनी किसका था? जयशंकर प्रसाद का, ठीक है। उर्वशी फिर से आ गई, रामधारी सिंह दिनकर की, ठीक है। रेणुका भी इन्हीं की थी, हुंकार भी इन्हीं की है, रश्मि भी इन्हीं की है, रसवंती भी इन्हीं की है, ठीक है। इस तरह से आप, मैं पूरा रिवीजन करवाती चल रही हूँ, आपको याद हो जाएंगे संग के संग। भारत भारती ये भी मैथिली शरण गुप्त की है, ठीक है। साकेत भी इन्हीं की है, भारत भारती भी इन्हीं की है और पंचवटी भी इनकी है। देख सकते हैं आप किस तरह से बार बार रिपीट हो गया। मुकुल, मुकुल और त्रिधारा, वीरों का हो कैसा बसंत, ये तीनों ही किसकी हैं? सुभद्रा कुमारी चौहान की, ठीक है। युगांत, युगांत अंत का साउंड आ रहा था पंत, सुमित्रानंद पंत, युगांत पंत, इस तरह से ट्रिक से याद रखना, ठीक है। युगवाणी भी इन्हीं की है, युग से, ठीक है, यहाँ से इन्हीं की है पंत की रचना। नेक्स्ट है महादेवी वर्मा की किसी एक काव्यकृति का नाम, बहुत सारी मैं आपको बताई थी, यामा, नीरजा, निहार, रश्मि, ठीक है, आप कोई भी लिख देंगे। इनका संस्मरण बहुत पूछा जा रहा है। पथ के साथी और रेखा चित्र, चित्र से मैंने आपको पार्ट वन में ट्रिक से याद करवाया था, अतीत के चलचित्र, ये इनका क्या है? रेखा चित्र है, ठीक है, आप ट्रिक से याद रखेंगे। रेखा चित्र पूछा जाए तो अतीत के चलचित्र, और पेपर में ऐसे भी आ सकता, आ सकता है कि अतीत के चलचित्र की विधा क्या है, तो रेखा चित्र, ठीक है। संस्मरण क्या है इनका? पथ के साथी। और ये छायावादी के जो चार स्तंभ कहे जाते हैं उसमें ये आती हैं। चार स्तंभ मैंने आपको पार्ट वन में अच्छे से करवा दिए हैं, फिर से सुन लो, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, पंत और निराला, ये चार हैं। छायावादी युग की विशेषता भी करवा दी, फिर से आ गई है। रहस्य की भावना, ठीक है, चिंतन की प्रधानता, ये आप लिख देंगे। नेक्स्ट देखो, आप ईयर भी दे सकते हैं कितने इंपॉर्टेंट है, 2020 में पूछी गई है वाला, ठीक है। छायावादी की विशेषताओं की प्रवृत्तियां, प्रवृत्तियां और विशेषता एक ही बात है, मैंने आपको पार्ट वन में भी बताया था, इसमें भी आपको बता दे रही हूँ, ठीक है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो। 82 नंबर देखो, प्रयोगवादी काव्यधारा के दो कवि, प्रयोगवादी के दो कवि कौन कौन से? अज्ञेय लिख देना एक तो, रचना आंगन के पार द्वार, एक धर्मवीर भारती जिनका फेमस है ठंडा लोहा और कर्णप्रिया, ये इनकी रचना है, ठीक है। नेक्स्ट देखो 83 नंबर, एक भी, एक भी क्वेश्चन आपको एग्जाम से बाहर नहीं आएगा, ठीक है, पूरा कर लो बस। श्रृंगार मंजरी, इसके हैं प्रताप शाही, ये फर्स्ट टाइम नया आया है वर्ड, याद रखना, श्रृंगार मंजरी प्रताप शाही, ठीक है। प्रिय प्रवास अभी आपको बताया था, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, हरिऔध लिख दो या पूरा अयोध्या सिंह उपाध्याय। रसवंती आया माइंड में कुछ याद? रस, रसमृति, रस, रेणुका, हुंकार, उर्वशी और हारे को हरिनाम, ये सारी किसकी हैं? ये रामधारी सिंह दिनकर की हैं। कुरुक्षेत्र भी इन्हीं की है, ठीक है। कितना इंपॉर्टेंट है दिनकर, अच्छे से याद रखना, सारी मैंने रिवीजन करवा दी, ये तो अभी बताई थी मैंने दिनकर की है। लोकायतन, युगांत, युगवाड़ी, ये सारी किसकी हैं? पंत की। युगांत पंत, ये तीनों पंत की हैं। रीतबद्ध शाखा अभी बता चुके केशवदास और इनकी रचना रामचंद्र का, ठीक है। प्रगतिवादी के कोई एक का भी लिख दो, रामधारी सिंह दिनकर, इनकी रचना तो बहुत बहुत सारी है। रसवंती लिख दो, रश्मि रथी लिख दो, जो अच्छे लगे आपको। मैथिली शरण गुप्त किस युग के हैं? ये द्विवेदी युग के हैं। और अयोध्या सिंह उपाध्याय भी किसके थे? द्विवेदी युग के। उनकी रचना थी प्रिय प्रवास। इनकी साकेत लिख दो, ठीक है, साकेत कर लेना इनकी। भारत भारती भी है। उसके बाद है आपका गीत फरोश, ये न्यू है, इनके भवानी प्रसाद मिश्र। दो वर्ड न्यू आए हैं फर्स्ट टाइम। एक तो ये श्रृंगार मंजरी के प्रताप शाही और गीत फरोश के थे भवानी प्रसाद मिश्र, ध्यान रखना इसको, ठीक है। नेक्स्ट देखो, जल्दी जल्दी कवर करेंगे पूरे क्वेश्चन, कम टाइम है। जगत विनोद पद्माकर, पद्माकर, ठीक है, जगत विनोद ये पद्माकर है। रसी प्रिया केशवदास की है, जिनकी रामचंद्र का थी, ठीक है। शिवा बाबनी भूषण की है, जो वीर रस में कविताएं करते थे। इससे पहले क्वेश्चन में आया था, पार्ट वन में मैंने आपको करवाया था। फिर से देखो रिपीट हुई है प्रिय प्रवास, अभी आपको बताया था अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध, ठीक है। और ये कौन सी थी? आज से मैंने आपको बताया था वैदेही वनवास, ठीक है। ये देखो मोस्ट इंपोर्टेंट है, मधुशाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण, नीड़ का निर्माण फिर फिर, और क्या भूलूं क्या याद करें। पांच और रचनाएं आप अच्छे से रट लो, एक आपको एग्जाम में जरूर मिल जाएगी। और इसके जो कवि हैं वो कौन है? हरिवंश राय बच्चन, ठीक है। मधुशाला, मधुकलश, निशा निमंत्रण, ये तीनों उनकी रचना हो गई। उसके बाद दो आत्मकथाएं हैं, एक तो नीड़ का निर्माण फिर फिर, नीड़ मतलब घोंसले, ठीक है, घोंसले को कहते हैं, और एक है क्या भूलूं क्या याद करूं। ये दोनों इनकी आत्मकथाएं, अच्छे से याद रखना, मैंने रिपीट करवा दी। परशुराम की प्रतीक्षा और हुंकार, बार बार बता रही हूँ किसकी है? दिनकर की। कौन कौन सी थी? रश्मिरथी, रेणुका, रसवंती, ये सारी इन्हीं के हैं। I hope आप तो अच्छे से याद हो गई। सुभद्रा कुमार के दो काव्य संग्रह, सुभद्रा कुमारी चौहान के मुकुल और त्रिधारा, ठीक है, ये इनके दो काव्य संग्रह हो गए। भारत भारती, अभी बताया भारत भारती और साकेत किसकी है? मैथिली गुप्त की। पथिक, ये है रामकुमार वर्मा की। इनकी एक तो आकाश गंगा है, एक उत्तरायण है, एक अंजलि है, ये बहुत ही फेमस है। ट्रिक से याद कर लो कि पथिक मतलब क्या होता है? रास्ते में मिलने वाला, कि राम को रास्ते में अंजलि मिली, वो आकाश की उत्तर की ओर आकाश में उसे ले गए। तो इस तरह से आपको चार रचना इनकी याद हो जाएंगी, आकाश गंगा, उत्तरायण, अंजलि, ठीक है, और एक ये पथिक, आप कैसे करके याद कर लेंगे इसे। प्रयोगवादी धारा की दो विशेषताएं, ये आपको कई बार बता चुकी हूँ मैं, प्रयोगवादी और प्रगतिवादी। तो प्रयोगवादी की विशेषता क्या लिखेंगे? बौद्धिकता की प्रधानता और विद्रोह का स्वर, ठीक है। छायावादी के दो कवि, चार स्तंभ मैंने आपको बता दिए, कोई भी लिख देना। जयशंकर, उनकी रचना आशु, लहर, झरना और महादेवी लिख दो, या फिर यहाँ पे कवि पूछे वो कवित्री आती हैं तो आप पंत लिख दो, उनकी रचना लोकायतन और युगांत, ये लिख देना। प्रगतिवादी की दो विशेषताएं, प्रगतिवादी की क्या लिखेंगे? शोषित वर्ग की पीड़ा का चित्रण और क्रांति की भावना, ये मैंने पार्ट वन में आपको बताई थी। अब लास्ट में फटाफट देख लेते हैं, ये लास्ट पेज है। प्रगतिवादी की विशेषता आपको बताई दी मैंने अभी। आंगन के पार द्वार याद आया, आ से आंगन, आ से अज्ञेय, जिनका तारा सप्तक की, ठीक है। तारा सप्तक भी लास्ट में आपको अच्छे से रिवाइज करवा दूंगी। ये हो गया नीरजा, बताई दी मैंने, महादेवी वर्मा। आकाश गंगा ट्रिक से याद आया, राम, राम कुमार वर्मा की हैं। रास्ते में कौन मिला? पथिक, यानी पथिक रास्ते में कौन मिला? इन्हें अंजलि, जिन्हें वो उत्तर की ओर आकाश गंगा में ले गए, तो इनकी होगी राम कुमार वर्मा की, ठीक है। त्रिलोचन के दो काव्य आपको बताने हैं, तो एक तो इनका है गुलाब और बुलबुले और दूसरा है धरती, धरती, और सेकंड है गुलाब और गुल, गुलाब और बुलबुले, ठीक है। तो ध्यान रखना, गुलाब की खेती धरती पे ही करते हैं, इस तरह से आप ट्रिक से कर लो। पथिक अभी आपको बताया रास्ते में पथिक कौन है? रामकुमार वर्मा, जिन्हें रास्ते में कौन मिला था? अंजलि, याद आया। उत्तर की ओर कहाँ ले गए? आकाश गंगा में। अब ये चारों नहीं भूलोगे आप। उर्वशी अच्छे से याद हो गई होगी, उर्वशी, रसमती, रसवंती, रेणुका, हुंकार, सारी किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर की। कामायनी महाकाव्य किसका है? जयशंकर प्रसाद का। आंसू, लहर, झरना, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ये सारे इन्हीं के नाटक हैं, सारी इन्हीं की रचना। युगधारा, नए नए युग में कौन आ रहे हैं? नए नए नाग आ रहे हैं, तो कौन है? नागार्जुन, ठीक है। भस्मांकुर, नाग डस लेगा तो आप क्या हो जाएंगे? भस्म हो जाएंगे, तो ये दोनों नागार्जुन की हैं। तो ट्रिक से आप ऐसे याद कर लेंगे जैसे मुझे याद हो गई। उत्तरायण, उत्तर की ओर कौन ले गया था? रामकुमार बम, रामकुमार वर्मा, ठीक है। एक ये रहेगी रसिक प्रिया, केशव दास की है, जिनकी रामचंद्र का थी। दीपशिखा महादेवी वर्मा की है, ठीक है। नीरजा, निहार, यामा, गिल्लू, रश्मि, दीपशिखा, ये सारी इन्हीं के हैं। अतीत के चलचित्र इनका रेखा चित्र और पथ के साथ ही संस्मरण है, अच्छे से याद रखना इसको, ये मैंने आपको बता ही दिया। वैराग्य संदीपनी, प्रेम बाट का ग्राम गीत मुकुल, अब ये देख लो।
वैराग्य संदीपनी, ये रचना तुलसीदास की है। ट्रिक से कैसे याद करेंगे? तुलसीदास को वैराग्य हो गया था, मतलब संसारी मोह माया में त्याग दिया था अपनी पत्नी की फटकार सुनकर। आपने जीवन परिचय याद किया होगा तो आपको पता होगा, ठीक है। तो इनकी है ये। और कवितावली, दोहावली, गीतावली तो है इनकी। प्रेम वाटिका रसखान की है। ग्राम्य गीत पंत की है। पंत की आप रिवाइज करो कौन कौन सी थी? युगांत, युगवाणी, ग्राम्य गीत इनकी है, ठीक है। मुकुल और त्रिधारा भी बताया था आपको सुभद्रा कुमारी चौहान। प्रगतिवादी कवि, प्रगतिवादी और प्रयोगवादी दोनों में डिफरेंस है, ध्यान रखना, ठीक है, पेपर में कंफ्यूजन नहीं होना। प्रगतिवादी पूछे तो रामधारी सिंह दिनकर लिखने हैं, प्रयोगवादी में अज्ञेय, गिरिराज कुमार माथुर, धर्मवीर भारती आते हैं, ठीक है। तो इनमें दिनकर लिख देना, दिनकर की रचना आपको पता ही है अगर पूछे जाए तो। छायावादी युग के किसी एक कवि, कवि पूछेगा तो जयशंकर प्रसाद लिख दो, कवित्री तो एक ही है महादेवी वर्मा, ठीक है। रचना आपको बहुत बार मैंने करवा दी है, I hope आपको याद भी हो गई होंगी बहुत सारी। घनानंद किस युग के कवि थे? ये आपको मैंने बताया था, रीतबद्ध और रीत मुक्त, ठीक है। तो रीत काल के कवि हैं ये, और इनकी रचना कौन सी थी? प्रेम सरोवर, ठीक है। नंद से प्रेम करना चाहिए, नंदलाल से प्रेम करना चाहिए, इस तरह से ट्रिक से याद कर लो। और प्रेम माधुरी किसकी थी? भारतेंदु हरिश्चंद्र की थी, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र। उनकी पत्रिका मैंने आपको ट्रिक से याद करवाई थी, बाल बोधनी, अगर आपने ना देखे तो देखना जाके। बचपन में ही, बाल मतलब बचपन में ही उन्होंने सत्य बोलना स्टार्ट किया था, कभी भी झूठ नहीं बोला, तो उन्हें हरिश्चंद्र कहते थे, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो बाल बोधनी इन्हीं के पत्रिका, ध्यान रखना। जो जो क्वेश्चन याद आते जा रहे हैं मैं आपको रिवाइज करवाते हैं। घनानंद हो गया, लास्ट देखो, बस इतने क्वेश्चन और बचे हैं। चिदम्बरा किसकी है? पंत की है, ठीक है। युगांत, चिदम्बरा, ग्राम्य गीत, युगवाणी सारी इन्हीं के हैं, ठीक है। पलाश बने नरेंद्र शर्मा की, ठीक है, नरेंद्र शर्मा। पल्लव पंत की है, पासे पल्लव पासे पंत, ऐसे याद रखेंगे। पंचवटी किसकी थी? मैथिली शरण गुप्त की। पंचवटी, भारत भारती, साकेत, इनकी तीनों फेमस हैं। परशुराम की प्रतीक्षा किसकी है? दिनकर की, आपको याद आ गया होगा, ठीक है। इससे पहले ये क्वेश्चंस रह गए हैं, ये आपको और बता। चिदम्बरा पंत की है, पलाश बनी हो गया। इसके बाद ये ना करके ये बता, हिम तरंगड़ी, हिम तरंगड़ी और हिम किरीटनी दोनों ही किसकी हैं? माखनलाल चतुर्वेदी की, ठीक है। झरना किसकी है? आंसू, झरना, लहर, ये हैं जयशंकर प्रसाद की, ठीक है। एक पतंग एक अनंत, इसके कौन? अशोक वाजपेयी। ट्रिक से याद कर लो, अशोक बहुत पतंग, मेरा एक दोस्त है अशोक, वो बहुत पतंग उड़ाता है, इतना उड़ाता है कि अनंत तक चलाता है, मतलब आकाश में बहुत ऊंचे तक ले जाता है, तो हमें दिखाई भी नहीं पड़ती। इस तरह से आप ट्रिक से याद कर सकते हैं। आपको जो अच्छी और लगे तो आप वो भी बना सकते हैं। पंचवटी मैथिली शरण गुप्त की है, साकेत, पंचवटी, भारत भारती, ठीक है। उसके बाद है आपकी समर्पण।
समर्पण किसकी है? ये भी किसकी है? माखनलाल चतुर्वेदी की, ठीक है। हिम तरंगिणी भी इन्हीं की है, समर्पण भी इन्हीं की है, और हिम किरीटनी भी इन्हीं की है। अनामिका, आ से अनामिका तो किसकी है ये? ये निराला की है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जो कि छायावादी के स्तंभ कहे जाते हैं, ठीक है। ये भी निराला, पंत, जयशंकर प्रसाद और माधवी वर्मा। पलाशवन आपको बता ही दिया मैंने, नरेंद्र शर्मा। पल्लव हो ही गया, पंत ये बता ही दिया अभी। घनानंद फिर से यही क्वेश्चन सेम पूछा गया है। रीतकाल के रचना इनकी, प्रेम करना चाहिए नंद से तो कौन? प्रेम सरोवर। अब देख लेते हैं पिघलते पत्थर, पद्माभरण, प्रिय प्रवास, द्वापर, ये तो आपको दोनों आ गई होंगी। प्रिय प्रवास किसकी थी? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध, ठीक है। द्वापर आंगन के पार द्वार। अब देखते हैं पिघलते पत्थर, ये है रांगेय राघव, रांगेय राघव की है, ठीक है। एक दो बार न्यू आ जाते हैं, बाकी तो आपके रिपीट हो ही रहे हैं। पद्माभरण पास से याद रखना, पद्माभरण इसके कौन है? पद्माकर। एक और आई थी जगत विनोद, वो भी इन्हीं की थी पद्माकर की, और ये भी इनकी है पद्माकर की, ठीक है। इसके रांगेय राघव है। गीतावली अच्छे से कर लोगे, तुलसीदास की है। हिमकिरीटनी अभी बताया आपको, हिमतरंगिणी हिमकिरीटनी किसकी है? माखनलाल चतुर्वेदी की। चिदम्बरा पंत की है। पथिक रास्ते में किसे मिली थी? रामकुमार वर्मा को कौन मिला था? अंजलि। उत्तर की ओर कहाँ लगी? आकाशगंगा में, ठीक है, याद हो गया होगा। उसके बाद यशोधरा, यशोधरा और द्वापर, ये दोनों ही, ये वाली नहीं, यहाँ पे ये यशोधरा, ये किसकी है? ये है मैथिली शरण गुप्त की, ठीक है। यशोधरा, भारत भारती, साकेत, ये तीनों मैथिली शरण गुप्त की हैं। अब आया मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपका लास्ट में, तीसरा सप्तक। ये आपको मैं रिवाइज कराने वाली भी थी और आपका यहाँ रिवाइज भी हो जाएगा। इसके तीन सब तीन थे। पहला प्रथम पूछा जाए तो कितना देंगे आप? तैंतालीस। दूसरा पूछे तो उन्नीस सौ उनसठ, इक्यावन सॉरी। तीसरा पूछे तो उन्नीस सौ उनसठ। तीनों के संपादक अज्ञेय हैं, ठीक है, अच्छे से याद रखना। प्रथम तैंतालीस, दूसरा इक्यावन उन्नीस सौ, तीसरा उन्नीस सौ उनसठ। तो कैसे लगे आपके क्वेश्चन? अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितने भी आपके दोस्तों उनको वीडियो को हो सके तो शेयर कीजिए, ठीक है। और इसके बाद मैं गद्य के इसी तरह से क्वेश्चन 175 है वो लेकर आऊँगी पार्ट वन और पार्ट टू में। ज़्यादा अगर लगेगा तो पार्ट थ्री तक उसे कवर कर लेंगे, ठीक है। तो आपको वो ज़रूर देखने हैं, इससे आपके टेन नंबर पूरे सिक्योर हो जाएंगे। बाकी तो सिक्सटी नंबर मैंने आपको कवर करवाई दिए हैं, आप प्लेलिस्ट पर जाके देख सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.